बोट वेवलाइट स्मार्ट वाच में टाइम कैसे सेट करें यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी वाच में यह टाइम शो हो रहा है जबकि रियल टाइम अलग है तो आपको बोट वेरेबल्स एप को इंस्टॉल कर लेना है फिर इसे ओपन करना है यहाँ से नोटिफिकेशन को अलाओ कर देना है अब आपको अपना फोन नमबर एंटर करना है अब यहाँ से टर्म सेंग कंडिशन को एगरी करना है फिर यहाँ से सेंड ओटिप यहाँ से आपको ओटिप एंटर करना है और अब वेरिफाई ओटिप तो यहां देख सकते हैं Verification Successful Continue यहां से आपको अपना नाम Last Name और Email ID Enter करनी है फिर यहां से Continue अब यहां से Permissions को Grant करना है OK यहां से आपको Notification Access को Allow करना है अब इन Permissions को यहां से आपको Allow करना है ठीक है अब यहां से Continue Setup यहां से आपको अपनी Watch को Select करना है जो की है Wave Light यहां से Setup I Agree यहां से आपको Allow करना है Bluetooth को Enable करना है अब आपको Location को On करना है यहां पर Watch Search हो रही है यहां से Try Again आपको Watch को Nearby रखना है यहां पर Watch को Select करना है Connect तो यहां पर देख सकते है Pair Success और अब Time भी Set हो गया है Watch में यहां से आपको अपनी Profile Complete कर लेनी है ठीक है तो अब यहां से Goal Select करना है और You Are All Set तो इस तरीके से आप Easily अपनी Smart Watch को Set Up कर सकते है यहां से आप इसके All Features Use कर सकते है अब अगर आपको Watch में Time 24 Hour Time Format में Set करना है तो वो भी आप Easily Set कर सकते हैं अब Time 24 Hour Time Format में Show हो रहा है यहां से आप Phone में Account में और Information देख सकते हैं यहां से Activity, Analysis, Home तो यह सारे Features आप यहां से Use कर सकते हैं